ना कार्थिक समो मासों, ना कत्तेन समम यूगं, ना वेद संत्रशं शास्त्रं, ना तीर्थ गंगा समम अर्थार्थ, कार्थिक मास के समान दूसरा कोई मास नहीं, सर्थ्युक के समान कोई यूग नहीं, बेद के समान कोई शास्त नहीं है और गंगाजी के समान कोई तीर्थ नहीं है जै शिरादा रिष्टा आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल भक्ती and entertainment में बहुत बहुत स्वागत है आपको कार्डिक मास की बहुत बहुत स्वागत है कार्डिक मास पाकवान विश्णी का परमप्रियम मास है हिंदू कलेंडर के अंसार कार्डिक मास आठवा महीना होता है इस महीने में भगवान विश्णू लंबे समय के विश्राम के बाद जागते है इसी बजह से कार्थिक मास को धार्मिक तश्टी से महत्तपूर माना जाता है धार्मिक मानता है कि इस मास में भगवान विश्णू और भगवान श्री क्रश्णी की उपासना करने से जातको सभी तरह के संकुटों से चुटकारा मिल जाता है और साथ ही सुख सम्रद्धी में ब्रद्धी होती है चलिए आपको बताएंगे कि कब से शुरू हो रहा है कार्टिक मास और क्या है इसकी ब्रदकथा पंचान के अंसार कार्टिक मास की शुरुवात 18 अक्टूर से होगी वही इसका समापन अगले महीने यानी 15 नमबर को होगा इस मास में रो जाना सूर्दे से पहले उठकर पवित नदी में स्नान करना चाहिए अगर ऐसा सम्भव नहीं है तो घर में भी पानी में गंगाजन डालकर इसनान करें इसे कार्टिक इसनान भी कहा जाता है मानता है कि ऐसा करने से जातक को पुन्यफलो की प्राप्ति होती है इसके इलाबा इस मास में भजन, कीर्टन, दीपदान और तुन्सी के पौधी की पूजा अर्चना करना शुम माना जाता है कार्टिक मास में करवाचोद, दीपावली, भायत और समित अन्य पर भी मराएं जाते हैं तो आईए जानते हैं कार्टिक मास की ब्रत्पता का अध्याय पहला कार्टिक महत्तम पहला अध्याय नैमी शाली तीर्थ में सिशूची माराज 88,000 सौन काजिक लिशियों से बोले कि अब मैं आपको कार्टिक मास की कथा विस्ताज से सुनाता हूं जिसे सुनकर मनुश्य सब प्रकार के पापों से चूटकर अंत समय में वैकुंट को प्राप्त होता है सूर्जी बोले श्रीक्रशन जी से आग्या लेकर देवशी नाराजी की चले जाने पर सत्यभामा प्रसन्न होकर लक्षमी पती भगवान से कहने लगी कि हे नात मैं धन्य हुई मेरा जीवन सफल हो गया मेरे जन्म ताता भी धन्य है जिनोंने मुझे जैसी तिलोग के सुन्दरी को जन्म दिया जो आपके सोले शहस्तिस्त्रियों के मंद्य में आपकी परम प्यारी पत्नी मनी मैंने वह कर्प्रवक्ष आदी पुष्प आपके साथ नात जी को विदी पुवक्दान में दे दिया परन्तु वही कर्प्रवक्ष मेरे घर लहराया करता है जिस बात को म्यत्यू लोग में कोई भी इस्त्री नहीं जानती हे दिलो की नात मैं आपसे कुछ पूझना चाहती हूँ आप मुझे विस्तार पूरवक्ष कार्थिक महत्तम की कथा सुनाओ जिसको सुनकर मेरा हित हो कथा जिसके करने से कल्ब पर्यंत भी आप मुझसे बिमुक ना हो सूज जी बोले सत्य भामा के ऐसे बचनों को सुनकर हसते हुए शिरी कृष्ण जी महाराज बोले और सत्य भामा को हाथ पकड़ कर तथा अपने सेवकों को वहीं रोक कर विलाज सुक्त अपनी पत्नी को कल्ब पक्षी के नीचे ले गए और हस कर कहने लगे कि हे प्रिये सोले हजार रानियों में से मुझे तुम प्राणों के समान प्यारी हो तुमारे लिए मैंने इंद्र से अदर देपताओं से भी ब्रोत किया था हे कानते जो बात तुमने मुझे से पूछी है उन अद्बत बातों को सुनो सुर्जी बोले एक दिन श्रीकिष्ट भगवान ने सत्य भामा की प्रियेव कामना के लिए गरुण पर सवार होकर इंद्र लोक में जाकर कल्प्रवक्ष मागा तब इंद्र के मराकर देनी पर गरुण का इंद्र से गोर युद्ध हुआ और गो लोक में गरुण जी ने गोर से युद्ध किया गरुण की चोजगी चोट से उनके कान और पूँच कट कर गिर पड़े उनसे रुधिर से तीन बस्तूद पन हुई कान से तमाकू, पूँच से गोभी और खोन से महदी इन तीनों के प्रियोग करने से मुक्ष प्राप्ति नहीं होती तब गौण ने भी क्रोद में भरका गौण जी को मारा जिससे उनके तीनक पंक तूट कर गिर पड़े इनसे पहले पंक से नील कंट, दूसरे से मोर और तीसरे से चकवा चकवी उत्पन हुए हे प्रिये इनके दर्शन मातर से ही शुफल की प्राप्ति होती है यह सुनकर सत्यबामा बोली हे प्रभू मैंने पिछले जन में कौन-कौन से दान, ब्रत, वजब किये है मेरा कैसा सुभाब था अथा मैं किसकी पुत्री थी और मुझे में त्यों लोक में जन में लेना पड़ा मैंने ऐसे कौन से शुपकर्म किये जिससे आपकी अरधांगनी हुई त्रश्न बोली ही प्रिये जो तुमने पूर्व जन में शुपकर्म किये है विस्तार पूर्वक कहता हूँ उसे सुनो पूर्व समय में सत्यों के अंत में माया पूरी में अत्री कौत्र में देव शर्मा नाम का एक ब्रामण वेद वेदां का जानने वाला रहता था वहरोज अततियों की सेवा हवन और सूर्य भगवान की पूजा किया करता था उसका तेज सूर्य के समान तेजस्वी था उसके ब्रद्धा वस्ता में गुर्वती नाम की कन्या हुई उसका वेदा उस पुत्र ही म्रामण ने चंदर नाम के अपने शिष्चे के साथ कर दिया चंदर को अपने पुत्र के समान मानता अता चंदर भी उसे अपने पिता के समान समान देता था एक दिन वे दोनों कुश और समिधा लेने के लिए बन में गए हिमाले की तलेटी में ब्रहमर करते हुए उन्होंने एक राक्षस को आता हुआ देखा उस राक्षस से भैके मारे उनके सब अंग शितिल हो गए और भागने की सामर्थ भी नहीं रही तब उस काल के सत्रश्य राक्षस ने उन दोनों को मार डाला उनकी धर मात्मा होने के कारण मेरी पारशत उनको मेरे पास वैकुंट में ले आए क्योंकि उन्होंने आजीवन सूर्य भगवान की वासना की थी इस कर्ण से मैं दोनों पर अतिप्रसंद हुआ शिव, सूर्य, गडेश्ची, देवी इन सब देवताओं की पूजा करने वाले सब स्वर्व को प्राप्त होते हैं मैं एक होता हुआ भी काल और कर्मों के भेश से पांच पकार का होता हूँ जैसे एक देवतत, पिता, ब्राता, आदे नामों से बोला जाता है जब वह दोनों बेमान पर चड़े हुए सूर्य के समान, तेजस्वी रूपमान, चंदन और माला धारण की ये हुए मेरे भवन में आये तो तिप्वे भोगों को भोगने लगे वो कार्तिक मास के ठाकोर की जै, वो राधा रानी की जै, जै शी राधा कृष्णा कार्तिक मामात्तम अध्याय प्रतम समात, जै शी राधा कृष्णा